आजकल फ्लाइट में यात्रियों की अजीबो गरीब हरकतें सामने आ रही है कभी कोई यात्री सराप के नसे में पैसाप कर दे रहा है तो कभी क्रू मेंबर के साथ बत सुलूखी अब फ्लाइट के ट्वाइलेट में एक सक्स सिगरेट पीते हुए पकड़ा गया है उसके खिलाफ मुंबई पूलिस ने केस दर्ज कर लिया है जाने फ्लाइट में सिगरेट पीना कितना बड़ा गुना है हेलो दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़ियां और स्वस्त होंगे दोस्तो आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि फ्लाइट में स्मोकिंग को लेकर क्या है निया क्या एक्सन हो सकता है कहां कहा है यह सक्स और क्या नाम है इसका सब कुछ जानेंगे आज किस वीडियो में बस आप वीडियो के साथ अंतक बने रहे हैं दोस्तो फ्लाइट के ट्वालेट में पीने वाला सक्स के खिलाफ के सदर्ज कर लिया गया है। सक्स पर ना सिर्फ फ्लाइट में सिग्रेट पीने का आरोफ है बलकि दूसरी यात्रियों और क्रू मेंबर के साथ बतसुलूखी करने का भी आरोफ है। यह घटना लंदन से मुंबई आ रही एर इंडिया की फ्लाइट में हुई। उन्होंने बताया इसके बाद रामा कांथ क्रू मेंबर पर चिलाने लगा, जैसे तैसी हमने उसकी सीट पर बैटहाया। लेकिन थोड़ी देर बाद उन्होंने विमान का दरवाजा खोलने की कोशिस की उसके इस बरताओं की वज़ा से सभी यात्रियां डर गए था वे हमारे सुनने को तैयार नहीं था और लगतार हला मचा रहा था इसके बाद हमने उसके हाथ पैर बांध कर सीट पर बैठा दिया चलिए जानते हैं फ्लाइट में स्मोकिंग को लेकर क्या है नियम। इंडियन एरक्राफ्ट एकट 1937 की धारा पचीस में लिखा गया है, फ्लाइट में स्मोकिंग करने पर पूरी तरह से रोख है। वीमान में पाइलट क्रू मेंबर और यात्री स्मोकिंग नहीं कर सकते है हाला कि इस नियम में यह भी लिखा है कि कुछ मामलों में अगर केंद्र सरकार की ओर से निर्देश मिलता है तो फिर स्मोकिंग की जा सकती है अब जानते हैं क्या एक्षन हो सकता है एरक्राफ्ट रूल्स के मताबिक फ्लाइट में हुर्दंग करने सराब पीने ड्रग्स लेने या स्मोकिंग करने गाली ग्लोज करने पर यात्री को यात्रा से रोका जा सकता है या फिर बिमान से उतारा जा सकता है नियम तेश के मताब को उडान भरने पर बैन लगा दिया जाता है इस सक्स के बारे में अपनी राइ कोमेंट बॉक्स में जरूर दें उमीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ सिखने को मिला होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लिस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं किसी नेक्ष्ट वीडियो में धन्यवाद